नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि पामाजन पी टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, पामाजन पी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और पामाजन पी टैबलेट की वज़से क्या साइड इ पर शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए पामाजिन पी टैबलेट का उप्योग किया जाता है। यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़़ से सूजन आ गई है, तो पामाजिन पी टैबलेट दर्ध के साथ सूजन को भी कम करती है। पामाजिन पी टैबलेट का उप्योग शरीर की मासपेशियों में दर्ध होने पर, शरीर की हड्डियों वशरीर के जोडों में दर्ध होने पर, सिरदर्ध होने पर, बुखार होने पर, दातों में दर्ध होने पर, कमर के दर्ध, कान के दर्ध और गले के दर्ध आधी साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में पामाजिन पी टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं. लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में पामाजिन पी टैबलेट की वज़ह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं. जैसे बधजमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्ती आने का मन होना, तवचा पर खुजली होना, तवचा पर रैशेस होना, दस्त होना और लिवर इंजाइम बढ़ सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में पामाजिन पी टैबलेट को लेने से किड्नी वर लिवर डैमेज हो सकते हैं। और शरील में खून की कमी हो सकती है। इसके अलावा लंबे समय तक यानी लगातार कई महीनों क्या कई सालों तक पामाजिन पी टैबलेट का सेवन करने की वजह से पेट में ब्लीडिंग होने का, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का भी जोखिम अधिक हो जाता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे की पामाजिन पी टैबलेट को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डौक्तर पामाजिन पी टैबलेट को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेन की सलाह देते हैं। पामाजिन पी टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको पामाजिन पी टैबलेट को लेने से पहले डौक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। दिल से संबंधित कोई गंभीर बीमारी होने पर पामाजिन पी टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडिशन्स में डौक्टर की सलाह के बिना पामाजिन पी टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। पामाजिन पी टैबलेट के साथ शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। क्योंकि पामाजन पी टैबलेट के साथ शराप का सेवन करने की वज़े से पेट में ब्लीडिंग होने का जोखिम अधिक हो जाता है। पामाजन पी टैबलेट मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं के ये पामाजन पी टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है। और स्तनपान करा रही महिलाओं में पामाजन पी टैबलेट मा के दूद में थोड़ी सी मात्रा में निकलती है। लेकिन इसकी वज़ा से दूद पीने वाले बच्चे में अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्तर पामाजन पी टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका पामाजन पी टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं। झाल